देखो तो ये तीन को हम लोग होमवर्क दिया गया था पिछले वीडियो में, तो हम लोग इसका एक एक करके क्या करते हैं, सॉल्यूशन करना स्टार्ट करते हैं कि कैसे इसका नोमेनक्लेचर होगा। और ये तीन एग्जाम्पल आज लास्ट होगा इसका, उसके बाद हम लोग चल जाएंगे अल्किन का नोमेनक्लेचर, ठीक है। अभी देखो ये जो स्ट्रक्चर्स है इसमें क्या है, बहुत लोग गलत कर देगा कार्बन को काउंट करने में ही। अभी देखो कहीं से भी तुम स्टार्टिंग करेगा ना तो तुम्हें पांच को कार्बन का ही लॉन्गेस्ट चेन मिलेगा। मतलब कि मान के चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ऐसा करके चलेगा तो ये हो जाएगा तुम्हारा क्या चीज, लॉन्गेस्ट चेन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर तुम ब्रांच की बात करोगे तो ये तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स ब्रांच, ये हो जाएगा तुम्हारा सिंपल ब्रांच, ये भी सिंपल ब्रांच, ये तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच, ये तुम्हारा सिंपल ब्रांच। यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। अब देखो नंबरिंग का, तो इधर से करोगे तो एक एक पे तुम्हारा नंबरिंग पे आ रहा है, मतलब एक एक, और कहाँ आ रहा है दो पे, अरे मतलब ओहो दो दो पे आ रहा था, कहाँ पे आ रहा था दो दो पे, और कहाँ आ रहा है थ्री पे, और फिर कहाँ जा रहा है तुम्हारा फोर पे। अगर इधर से काउंट करेगा तुम्हारा आएगा टू पे, फिर आएगा थ्री, और थ्री थ्री पे भी है यार, थ्री थ्री, उसके बाद ना फोर आएगा इसमें।
दो फोर फोर
अरे अच्छा हाँ फोर फोर पे भी है, ओहो यहाँ वाला भी देखो इसी तरह से मिस्टेक होते रहेगा, ठीक है ना। देखो यहाँ अब तो सारा ब्रांच हो गया ना। अब देखो कहाँ कहाँ है, टू टू पे भी है, और कहाँ है थ्री थ्री पे भी, और कहाँ है फोर फोर पे भी। अगर इधर से जाओगे तब फिर तुम्हारा क्या मिलेगा, टू टू मिलेगा, फिर मिलेगा थ्री थ्री, और फिर कहाँ मिलेगा फोर फोर। मतलब कहीं से काउंट करो कोई फर्क पड़ रहा है क्या, नहीं पड़ रहा है, कहीं से कर लो। तो इधर से करोगे तो तुम्हारा एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, फिर यहाँ से चार कार्बन और पांच कार्बन। समझ में आ गया। अब उम-, यहाँ पे करना क्या है, इसका नाम लिखना है। सबसे पहले किसका कर लो, सबसे पहले जो करना है वो हम लोग कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम पहले लिख करके देख लो। जैसे इसमें देखा कि देखिए इसे डायरेक्टली जुड़ा है तो मतलब ई वाला क्या हो जाएगा, वन डैश हो जाएगा, और इधर हो जाएगा टू डैश। और यहाँ पे देख रहा है ई भी क्या निकल जाएगा उसका ब्रांच हो जाएगा। उसी तरह से तुम्हारा सेम उधर भी कहानी हो रहा है, यहाँ पे वन डैश, यहाँ पे टू डैश, और ये क्या हो जा रहा है उसका ब्रांच हो जा रहा है। अगर इन लोग का नाम लिखना चाहेगा तो देखो थ्री पोजीशन पे है तो यहाँ पे लिखेगा थ्री डैश, और ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं कॉम्प्लेक्स ब्रांच का। अब कॉम्प्लेक्स ब्रांच के अंदर भी तुम्हारा क्या है, ब्रांच है, कितना पोजीशन पे, वन डैश और वन डैश पे दो गो है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे वन डैश और वन डैश। अब दो गो है तो दो के लिए, क्योंकि देखो दोनों मिथाइल है ना, इस चलते क्या लिखेंगे डाई मिथाइल लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा कितना लॉन्गेस्ट चेन है, दो कार्बन का, और दो कार्बन के लिए क्या लिखेंगे, इथेन नहीं, क्या लिखेंगे, इथाइल लिखेंगे, ठीक है। तो उसी तरह से इसका भी नामकरण हो जाएगा। बाकी सब तो सिंपल सिंपल है, तो सिंपल वाला जान भी करता है। इसका नाम क्या चीज होगा, एम से। यहां से देखो तुम्हारा क्या चीज स्टार्ट है, बहुत कोई बोलेगा यहाँ से एम, एम नहीं, इसमें जो डाई ट्राई सब होता है ना, जो सिंपल के लिए यूज करते हैं, जो पहले यूज करते थे, उसमें हम लोग डाई ट्राई को अल्फाबेटिकल में नहीं गिनते हैं, लेकिन वही कॉम्प्लेक्स ब्रांच में अगर अंदर रहता है तुम्हारा डाई ट्राई लगा हुआ तो उसको भी हम लोग काउंट करते हैं अल्फाबेटिकल में। तो आप बताओ कि एम पहले आएगा कि पहले डी आएगा? डी पहले आएगा तो पहले कॉम्प्लेक्स वाला का नाम पहले लिखेंगे, तो इसका नामकरण करोगे तो तुम्हारा क्या हो जाएगा? अब देखो ऐसा ऐसा दो जगह है, सेम है, तो इसका मतलब और तीन तीन पोजीशन पे है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? थ्री थ्री। अब यहाँ पे डाई नहीं लिखेंगे, बीस लिखेंगे। क्या लिखेंगे? बीस। ये तो कल ही पता चल गया था। यहाँ पे क्या लिखेंगे? बीस। अब देखो तुम्हारा ब्रैकेट में क्या हो जाएगा? वन डैश वन डैश, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? डाई, और हो जाएगा यहाँ पे मिथाइल, और तुम्हारा क्या है? इथाइल है। ये हो गया। तो ये हो गया तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम। पता चल गया ये बीस क्यों नहीं लगाते थे हम लोग, क्योंकि यहाँ पे डाई ऑलरेडी लगा हुआ रहता है। तो हम लोग जब यहाँ से ऐसा ऐसा कॉम्प्लेक्स ब्रांच दो आ जाता है तो उसके लिए हम लोग डाई ट्राई फिर यहाँ यूज नहीं करते, उसके लिए क्या आ जाता है? दो के लिए बीस, तीन के लिए ट्रिस, चार के लिए टेट्राकिस, पांच के लिए पेंटाकिस, ये सब हम लोग यूज करते हैं। कंप्लीट हो गया। अब हम लोग सिंपलेस्ट वाला देखो, मिथाइल मिथाइल कितने जगह है? चार गो। तो इसका नंबरिंग करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? तुम्हारा पोजीशन दे दो, तो दो और दो पे है, और फिर कहाँ है तुम्हारा? चार चार पे, तो यहाँ पे लिखेगा चार चार। कितना हो गया तुम्हारे पास? चार गो हो गया। और चार के लिए हम लोग क्या लिखते हैं? टेट्रा लिखते हैं। क्या लिखते हैं? टेट्रा। और मिथाइल तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? मिथाइल, ठीक है। उसके बाद लॉन्गेस्ट चेन कितना है? पांच कार्बन का, तो वर्ड रूट क्या हो जाएगा उसका? पेंट हो जाएगा। और सिंगल बॉन्ड है तो इसी चलते क्या हो जाएगा? ए एन ई हो जाएगा। तो इसका नोमेनक्लेचर हम लोग को ये हो गया। फिर से समझ लो, ये तो हम लोग जान गए, ये तो सिंपल ब्रांच है। अरे सिंपल ब्रांच है तो लिखबे करता है इसी तरह से। कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम तो इस तरह लिखने के लिए सिखाए थे। अब दोनों को अरेंज करना था, अरेंज कैसे करते हैं देखते हैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर से। अल्फाबेटिकल ऑर्डर से देखा तो यहाँ पे इसका डाई वगैरह जो लग जाता है, भले इसमें देखो अभी टेट्रा लगा है ना, अगर कुछ और रह जाता है इसमें तो इसमें इसको काउंट नहीं करते हैं, इसमें काउंट कहाँ से करते हैं? उसका जो ब्रांच रहता है उसमें, मतलब इसमें डाई ट्राई टेट्रा जो यूज करते हैं, सिंपल वाला हम लोग को काम नहीं करता। जो हम लोग इसमें देखते हैं किसमें, कॉम्प्लेक्स वाला में, तो इसमें अगर डाई ट्राई लगा रहेगा तो वो भी काउंट होता है किसमें, अल्फाबेटिकल में। तो ये दोनों का फर्क तो समझ गया था। बाकी बोले थे कि जैसे ये कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम लिखा, इसी तरह से तुम्हारा दो गो या फिर तीन गो ब्रांच दिखा तो उसके लिए फिर डाई ट्राई लिखता। जैसे कि यहाँ पे तुम्हारा मिथाइल मिथाइल तीन गो चार गो आ गया था, टेट्रा लिखा था। उसी तरह से इसी तरह से तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच भी तीन चार गो मिल गया तब, तो उसके लिए डाई ट्राई टेट्रा नहीं लिखते हैं। उसके लिए हम लोग क्या लिखते हैं, बिस ट्रिस टेट्राकिस, समझ में आ गया। उसी तरह पेंटाकिस हेक्साकिस, ऐसे तरह हम लोग को चलते रहेगा, जो कि कल बताए थे वो लोग। अब उसी तरह चलो सिक्स नंबर का कैसे हम लोग नोमेनक्लेचर लिखेंगे। अब इसमें भी लॉन्गेस्ट चेन छांटना पड़ेगा। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, इधर जाओगे तो कितना मिल गया तेरह। एक और नीचे पॉसिबल है, एक ऊपर जा रखे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। अगर इधर चलोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह चल गया।
अरे तेरह चल गया ना। अगर फिर उधर चलोगे तो इधर क्या हो जाएगा, यहाँ पे बारह तेरह चौदह को चल जाएगा, कितना हो जाएगा तुम्हारा, चौदह हो जाएगा, ठीक है। और अगर इधर चलोगे तो one two three four five six seven eight nine ten, इधर तो टेन ही चल जाएगा, मतलब लॉन्गेस्ट चेन तुम्हारा क्या हो जा रहा है, ये वाला ज़्यादा हो जा रहा है, तो वही ना जा रहा है, बाकी सब क्या हो जाएगा तुम्हारा ब्रांच में चल जाएगा। क्या चल जाएगा, क्या चीज, अच्छा चलो इधर से इधर जाएगा, इधर से उधर, चलो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, thirteen तक जाएगा, कोई फर्क पड़ता नहीं है, मतलब हम लोग को चलेगा उधर।
नीचे से ऊपर गिनिए एक बार नीचे नहीं इधर से
अगर इधर से काउंट करेगा one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, मतलब इधर से जाओ या फिर इधर से जाओ, तुम्हारा फोर्टीन में ही जा रहा है, ठीक है। तो हम लोग काउंट करेंगे किधर से, इधर से चल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से चलेगा तो देखो तुम्हारा क्या हो जाएगा, सो
ये पे छोड़ दिया।
ये हो जाएगा। अब तुम्हारे पास क्या क्या ब्रांच है सो देखो, तो अभी तुम्हारे पास देखने को मिला कि ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स ब्रांच हो जाएगा। बाकी ये भी तुम्हें क्या दिख रहा है, कॉम्प्लेक्स ब्रांच ही दिख रहा है ना, अरे कॉम्प्लेक्स ब्रांच है। उसके बाद ये जो है ये हम लोग को सिंपल ब्रांच है, दो कार्बन का। बाकी देख रहे हैं और यहाँ पे निकला हुआ है, अब यहाँ पे निकला हुआ है तो ये भी क्या हो जाएगा, ब्रांच हो जाएगा। इधर भी निकला है तो ये भी क्या हो जाएगा, ब्रांच हो जाएगा, सिंपलेस्ट ब्रांच। बाकी ये भी तुम्हारा क्या हो जाएगा, सिंपलेस्ट ब्रांच हो जाएगा। सारा कुछ क्लियर है। अब देखना था इसका नंबरिंग, नंबरिंग दोगे तो इधर से दोगे कि इधर से दोगे, जोड़ के देख लो। वन टू थ्री, थ्री पे आ रहा है, फोर फाइव सिक्स, सिक्स पे आ रहा है, सेवन एट, एट पे आ रहा है, ओह एट के पहले सेवन में भी तो आ रहा है, सेवन पे आ रहा है, फिर एट पे भी आ रहा है, नाइन टेन पे भी आ रहा है, उसके बाद इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व पे भी आ रहा है, ठीक है, इतना आया। अगर उधर से उल्टा गिनोगे तो कितना जाएगा, टू थ्री, थ्री पे आ जाएगा, उसके बाद फोर फाइव, फाइव पे आ जाएगा, उसके बाद चलेगा सिक्स सेवन, सेवन पे आएगा, उसके बाद एट पे भी आएगा, उसके बाद नाइन पे भी आएगा, उसके बाद टेन इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व पे आएगा, ठीक है, इतना। अब काउंट करके देख लो, ट्वेल्व है तो ट्वेल्व से खत्म हो जाएगा, नाइन है तो यहाँ पे टेन हो गया, ज़्यादा हो गया, इसे एक खत्म हो जाएगा, सेवन से सेवन खत्म हो जाएगा, पाँच से ज़्यादा हो गया, इसे इतना। अब देख रहा है कुल मिला के ऊपर तो ज़्यादा ही दिख रहा है, मतलब ये वाला क्या हो रहा है, ज़्यादा हो जा रहा है, ये कम हो जा रहा है, मतलब फॉलो किसको करेंगे, इसको। और ये वाला किधर से काउंट किया था, अभी इधर से काउंट किया था, तो इधर से नंबरिंग देंगे, तो इधर से क्या हो जाएगा, वन टू थ्री, यहाँ से हो जाएगा four five six seven eight nine ten eleven twelve, अरे अच्छा यहाँ से इलेवन ट्वेल्व थर्टीन और यहाँ से फोर्टीन, ऐसे हो गया, ठीक है। अब नामकरण देना है, नामकरण लिखना है, अब कैसे करोगे, तो सबसे पहले देख लो कॉम्प्लेक्स वाला पहले नाम ले लो, तो थोड़ा अच्छा लगता है वैसे करने में। इसका नामकरण देखोगे तो देखो जिससे डायरेक्टली जुड़ा रहता है उसी में लिखते हैं वन डाइस, इधर जाओगे तो टू डैश और बाकी इधर तो छूट जाओगे, ऐसा लॉन्गेस्ट भी तो छाटना है, तो जाओगे तो यहाँ पे हो जाएगा two dash three four three four, कहीं भी चल जाओ तो इधर चल जाते हैं हम लोग थ्री डैश और फोर डैश, तो ये हो जाएगा ब्रांच और ये भी हो जाएगा उसके अंदर क्या चाहिए ब्रांच हो जाएगा, ये भी ब्रांच हो गया। अगर इसका नाम तुम लिखना चाहोगे तभी देख रहा है कितना पोजीशन पे है, नाइन पोजीशन पे, और यहाँ पे ब्रैकेट दोगे, ब्रैकेट के अंदर तुम क्या लिखोगे, सबसे पहले देख रहा है इथाइल लिखता है, अरे मिथाइल से पहले इथाइल लिखोगे तो ये क्या हो जाएगा टू डैश पे तुम्हारा क्या हो जाएगा इथाइल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद टू मतलब वन डैश पे और टू डैश पे दो को क्या है तुम्हारा मिथाइल है, तो यहाँ पे क्या लिखोगे वन डैश और टू डैश, और इसको क्या लिखता है डाई मिथाइल लिखेगा, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं ना। अब देखो तुम लोग को कंफ्यूजन होगा यहाँ से डाई है यहाँ पे ई है तो पहले इसको लिख लेते नहीं, अरे अंदर में नहीं गिनना है, बस अंदर वाला से बाहर को जब रिलेट करेगा तब वो लोग काउंट करेंगे, समझ में आया ना। तो यहाँ पे डाई मिथाइल हो गया, बाकी लॉन्गेस्ट चेन कितना है चार कार्बन का, तो चार कार्बन के लिए क्या हो जाएगा, चार कार्बन के लिए क्या हो जाता है ब्यूटाइल ना हो जाएगा, क्या हो जाएगा हम लोग को ब्यूटाइल हो जाएगा, ठीक है। तो इतना हो गया हम लोग को इस कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम। उसी तरह से इसका भी नामकरण लिखना पड़ेगा। यहाँ पे देखो डायरेक्टली जुड़ा है तो यहाँ पे वन डैश हो जाएगा, टू डैश, इधर जाओगे तो थ्री फोर चल जाएगा, और इधर देख रहे लंबा चल रहा है इधर जाएंगे, इधर क्या हो जाएगा तुम्हारा थ्री डैश, यहाँ पे हो जाएगा फोर डैश, फाइव डैश, और इधर क्या हो जाएगा सिक्स डैश। तो अभी तुम्हारे पास ये ब्रांच मिला, यही मिला। अब देखो सारा कुछ तो हो ही जाएगा, इसके लिए तो हम लोग इथाइल लिखेंगे, ठीक है। इसके लिए भी तुम क्या लिखेगा इथाइल लिखेगा, इसके लिए मिथाइल लिखेगा, इधर भी है तुम उसके लिए मिथाइल लिखेगा, सारा कुछ के लिए इसका नामकरण लिख लो। उसका नामकरण लिखोगे कैसे लिखोगे, तो टू पे तुम्हारा क्या है, सबसे पहले कॉम्प्लेक्स ब्रांच का लिखोगे तो, तो एट पोजीशन पे है, ठीक है, ब्रैकेट दोगे, सेकेंड पोजीशन पे देख रहा है मतलब टू डैश पे तुम्हारा क्या है इथाइल है, तो यहाँ पे इथाइल लिखोगे। उसके बाद लॉन्गेस्ट चेन कितना है छह कार्बन का, तो छह कार्बन के लिए क्या लिखोगे हेक्साइल लिखोगे। खत्म कहानी, इतना ही तो होगा तुम्हारा, ठीक है। अब एक ये हो गया, एक ये हो गया, बाकी इधर तुम्हारा सिंपलेस्ट ब्रांच हो गया। अब सभी को क्या करना है अरेंज करके लिखना है। अरेंज करके लिखना है। सबसे पहले देखो ये कौन सा लेटर से स्टार्ट हुआ है, ई से। ई कौन सा लेटर से स्टार्ट हुआ है, ई से। यहाँ पे इथाइल भी कौन लेटर से, ई से, और मिथाइल एम से। मतलब यहाँ पे देख रहा है ये भी ई, ये भी ई और वो भी ई, और एक वो सिर्फ मिथाइल एम से होता है, मतलब ई वाला को सबसे पहले लिखना है। अब तुम लोग को बताए थे कि अगर नोमेनक्लेचर वहां पे देख रहा है कि अल्फाबेटिकल अगर सेम हो जाता है तुम्हारा सिंपल ब्रांच का भी और कॉम्प्लेक्स ब्रांच का भी, तो जो हम लोग प्रायोरिटी देते हैं वो कौन सा देते हैं, संख्या को। किसको देते हैं, संख्या की, कौन सबसे नियरेस्ट आता है। तो सबसे कम देखो इसमें नौ पोजीशन पे है, ये कितना है एट पोजीशन पे। उसी तरह से ये इथाइल है वो कितना पोजीशन पे है ट्वेल्व पे, और यहाँ जो इथाइल है वो कौन सा पोजीशन पे है फाइव पोजीशन पे। अब बताओ फाइव एट नाइन और ट्वेल्व में पहले कौन आएगा, फाइव वाला, तो पहले फाइव वाला का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पूरा नाम लिखने जा रहे हैं, ठीक है। तो फाइव पोजीशन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, इथाइल हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है।
उसके बाद, उसके बाद कौन वाला लिखोगे, एट आ गया और नाइन आ गया, तो पहले एट वाला लिखोगे, तो यहाँ पे हो जाएगा तुम्हारा एट पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू डैश, और यहाँ पे हो जाएगा इथाइल, उसके बाद हो जाएगा क्या चाहिए हेक्साइल।
एक
तो ये हो गया एक कॉम्प्लेक्स का। उसके बाद एट के बाद नाइन वाला लिखोगे तो फिर यहाँ पे डैश दे करके यहाँ पे लिख देना, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टू डैश, और यहाँ पे हो जाएगा क्या चाहिए इथाइल, और यहाँ हो जाएगा वन डैश और टू डैश, यहाँ से हो जाएगा डाई मिथाइल हो जाएगा। ये हो गया। उसके बाद अभी तो और ये वाला इथाइल को लिख लेंगे, ये कौन सा पोजीशन है, अरे अभी तो तुम लोग देखो, तुम लोग, तुम लोग देखो फिर गलती कर देता, गलती कैसे करता, इथाइल तो ये भी तो है और इथाइल ये भी तो है, अरे तो उसको अलग अलग लिखने की जरूरत है क्या?
फिर ब्यूटाइल नहीं हाँ हाँ
अभी अगर करने जाओगे तो वहां पे गलत हो जाता है कि नहीं, तो उसको क्या करेंगे, यहाँ पे आराम से जो पांच लिखा है यहाँ पे डाई तो यूज करना पड़ेगा ना, अरे दो बार हम लोग लिखने के लिए सीखे हैं क्या नहीं ना, तो उसके लिए हम लोग क्या लिखते हैं यहाँ पे डायरेक्टली डाई लिख देते हैं, इसका पोजीशन जो है लिख दो, पांच पे है और कहाँ पे है बारह पे, समझ में आया? तो ये डायरेक्टली हो जाएगा ना, इसमें तो कोई दिक्कतें नहीं होगा। बाकी ये तो हम लोग अलग अलग है तो इसको इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं, यहाँ तो समझ में आ रहा है ना। अब आगे तुम्हारा लॉन्गेस्ट चेन कितना का, अच्छा मिथाइल वाला बच ले ना, अरे तो मिथाइल वाला काउंट करो, मिथाइल कहाँ का है, थ्री पे है और कहाँ है सेवन पे, बस तो दो तो दिख रहा है, तो कहाँ लिखेंगे हम लोग थ्री पे और सेवन पे, ठीक है, थ्री और सेवन पे है, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे डाई मिथाइल बोलेंगे, ठीक है। अब लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, चौदह कार्बन का। अब चौदह कार्बन के लिए क्या बोले थे, टेट्राडेकेन बोले थे, तो वही ना बोले थे, तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे टेट्राडेकेन, बस इतना लंबा नाम होगा। अब देखो ये सब तो ब्रांच है, इसका नाम हम लोग अलग से लिखे हैं सिर्फ हम लोग सीखने के लिए, बाकी तुम्हारा जो ओरिजिनल जो लिखे हैं नोमेनक्लेचर वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, तो इतना लंबा नाम होगा।
तो उसमें ब्यूटाइल नहीं लिखे
किसमें ब्यूटाइल नहीं लिखे,
वो नौ
इसमें नौ में डाइमिथाइल, हाँ हाँ ब्यूटाइल तो छूट गया ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ब्यूटाइल होगा, होगा, क्योंकि देखो मेन ब्रांच वाला मतलब कि चलो ब्रांच वाला हम तो गया था, उसका हम लोग क्या लिखे थे, उसमें भी जो ब्रांच था उसका तो हम लोग नाम लिख दिए थे, लेकिन उसका मेन वाला तो लिखवे नहीं किए थे, लेकिन नहीं, तो वो भी होगा, यहाँ पे छूट गया था, ठीक है ना।
हाँ फिर ब्यूटाइल लिखे
बाकी क्लियर हो गया ना। तो इस तरह से उसका क्या होगा, नोमेनक्लेचर होगा। अब चलेंगे इसमें, देखो मैं भी है ना कि जैसे ये हम क्या किए हैं अपने से अरेंज करके तुम लोग को क्वेश्चन दिए थे, इसी चलते थोड़ा सा क्या हो जाता है नाम लिखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, लेकिन जो क्वेश्चन सेट करके जो दिया जाएगा उसमें क्या रहेगा, इजी इजी रहेगा वहां पे, क्योंकि वो हिसाब से दिया रहता है, समझ में आया। अब हम लोग अपना सेट करेंगे हो सकता है किधर ब्रांच निकल जाएगा, कोई ठिकाना है नहीं ना, इसी चलते। बाकी इसमें देखते हैं, काउंट करके देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, सबसे लंबा यही होगा। काउंट करके तुम देख लेना, जितना बार भी करोगे काउंट सबसे बड़ा होगा तो कौन होगा, यही होगा।
इसको
बच्चे
बच्चे अब चलते हैं इसमें ब्रांच को छांटो, तो ब्रांच कौन कौन सा है सो देखो। तो यहाँ पे देख रहा है कि ये जो है ये तो हम लोग को कॉम्प्लेक्स ब्रांच हो गया, ये हो गया हम लोग को सिंपल ब्रांच जिसको हम लोग इथाइल से ई से दिखाएंगे। बाकी ये भी तुम्हारा क्या हो गया, कॉम्प्लेक्स ब्रांच हो गया, ये तुम्हारा सिंपल ब्रांच हो गया। देखो इस तरह से घेरेगा तो हाईलाइट हो जाता है, तो उस तरह से छूटने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाता है, ठीक है ना। जैसे अभी छोड़ देता, सोचता कि इधर उसको लिखेंगे लेकिन लिखते समय भूल जाएगा, ठीक है। तो इसी चलते उस तरह से हाईलाइट करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो इस तरह से डायरेक्टली पता चल जाएगा अच्छा यहाँ यहाँ ब्रांच है। इन लोग को तो नामकरण में कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत तो यहाँ इन लोग का है, लिखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ से डायरेक्टली जुड़ा है मतलब वन डैश, इधर जाएगा टू डैश हो जाएगा, लेकिन लंबा छांटना है हम लोग को, तो इधर जाएगा टू डैश, इधर चल जाएगा थ्री डैश, तो ये भी ब्रांच और ये भी ब्रांच। इसमें चलोगे one dash, two dash, three dash, four dash और फाइव डैश, तो ये भी ब्रांच और ये भी ब्रांच, ठीक है। अब क्लियर है, इन लोग का नामकरण खाली लिखते जाओ। जैसे इसका लिखोगे आप सबसे पहले नंबरिंग दे दिया तो है ही नहीं, नंबरिंग दे दो। इधर से चलोगे one two three four, four और फाइव पे है, फोर और फाइव पे ब्रांच, और फिर सिक्स पे भी ब्रांच है। फिर चलेगा सेवन एट नाइन, नाइन पे ब्रांच है। फिर चलो टेन इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व पे ब्रांच है। फिर चलो thirteen fourteen fifteen sixteen, sixteen पे है। उसके बाद सेवनटीन एटीन नाइनटीन, नाइनटीन पे फिर है, ठीक है, इतना। नाइनटीन के बाद ट्वेंटी ट्वेंटी वन है तो काउंटिंग तो है ना उतना ही रहे। आगे चलो वन टू थ्री, थ्री पे फिर चलेगा। उसके बाद फोर फाइव सिक्स, सिक्स पे है। उसके बाद seven eight nine ten, ten पे है। उसके बाद इलेवन ट्वेल्व थर्टीन पे है। उसके बाद फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन पे है। उसके बाद सेवनटीन और एटीन में भी है, सेवनटीन और एटीन पे, इतना। अब देखो इससे और इसमें कौन कौन तुम्हारा हट सकता है। सबसे पहले देख रहा है एटीन तो नाइनटीन ज़्यादा हो गया, सिक्सटीन से ही सेवनटीन आ गया, मतलब सिक्सटीन, अरे एक तो यहाँ पे छूट गया क्या, दो चार छः एक सात, दो चार छः एक सात ना, ठीक है। चलो यहाँ से देख रहा है तुम्हारा कुछ कुछ कट रहा है क्या, जैसे कि छः से छः खत्म हो जाएगा, फिर यहाँ से सोलह से सोलह खत्म हो जाएगा। देखो इस तरह इजी हो जाता है कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। अब देखो अब बचा तो यही सब ना ज्यादा हो गया, बाकी देखो यहाँ पे पाँच और चार नौ और नौ अठारह, अठारह हो जाएगा, और प्लस में तुम्हारा बारह और प्लस में उन्नीस, इतना हो गया। अरे इतना ही ना होगा, पाँच और चार नौ और नौ अठारह, अठारह और बारह अगर जोड़ोगे तो यहाँ से कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और प्लस उन्नीस, तो यहाँ पे करोगे तुम्हारा कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। तो इधर जोड़ने से कितना आ गया, उनचास, इसमें जोड़ो दस और तीन तेरह, तेरह तेरह कितना हो जाएगा, छब्बीस, और सत्रह और अठारह तक कितना हो जाएगा, सत्रह चौंतीस और एक पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। इन लोग को जोड़ो, छः पाँच एक ग्यारह और तीन दो पाँच और एक छः, मतलब इधर तो ज़्यादा हो जा रहा है, इधर वाला काउंट करेंगे। अभी देखो चार और पाँच किधर से काउंट किया था, इधर से किया था का, one two three four five, हाँ इधर से काउंट किया था, तो नंबरिंग भी इधर से करेंगे, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen, Fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty और ट्वेंटी वन, इतना। अब सबसे पहले क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम लिख लो, उसके बाद चलेंगे उसमें, ठीक है। सबसे पहले इसका नामकरण देखो, तो इसमें देखो कितना पोजीशन पे है, सिक्सटीन पोजीशन पे। चलो अब यहाँ पे देख रहे हैं कि ब्रांच को देखो तो दोनों जगह मिथाइल मिथाइल है, और कितना वन और टू पोजीशन पे, तो यहाँ लिखेंगे वन डैश टू डैश, यहाँ पे लिखेंगे डाई और क्या हो जाएगा, मिथाइल हो जाएगा, मिथाइल हो गया। अब लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का, तीन कार्बन का, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, प्रोपाइल हो जाएगा, खत्म कहानी। अब चलेंगे इसका नामकरण देखो, तो इसमें देखो ब्रांच कौन कौन है, इथाइल और मिथाइल है। पहले इथाइल का पहले लिखेगा, तो इसमें कितना पोजीशन पे सबसे पहले है, बारह पोजीशन पे है। और यहाँ पे देख रहा है कि सेकंड पोजीशन में तुम्हारा क्या है, मतलब टू डैश पे तुम्हारा है इथाइल, तो यहाँ पे इथाइल हो जाएगा। वन पोजीशन पे तुम्हारा क्या है, वन डैश पे हो जाएगा तुम्हारा यहाँ पे मिथाइल। उसके बाद लॉन्गेस्ट चेन कितना है, पांच कार्बन का, तो पांच कार्बन के लिए क्या लिखेंगे, पेंटाइल लिखेंगे, ठीक है। और फिर लॉन्गेस्ट, हाँ खत्म तो हो गया, इतना ही था। अब सभी को अरेंज करना, अब इन लोग तो इथाइल हो जाएगा और मिथाइल हो जाएगा, मतलब दो ही पॉसिबल है, एक इथाइल और मिथाइल। अब यहाँ पे देखो ये डी से स्टार्ट है और ये ई से स्टार्ट है, और वहां पर भी इथाइल और मिथाइल है, मतलब सबसे पहले कौन आएगा, डी वाला, अरे यही ना आएगा। सबसे पहले किसका नाम लिखेंगे, इसी का। तो यहाँ पे तुम्हारा यही जैसा हो जाएगा, सिक्सटीन पे तुम्हारा क्या आ जाएगा, वन डैश टू डैश और क्या हो जाएगा, डाई मिथाइल हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, प्रोपाइल हो जाएगा। कंप्लीट हो गया यहाँ तक। उसके बाद ये तो खत्म हो गया। अब यहाँ पे देखो ई वाला भी इथाइल है और वहां पर भी तुम्हारा इथाइल है, तो मतलब अब देखेंगे नंबरिंग के अनुसार से। अब यहाँ नंबरिंग में देखो इथाइल कहाँ है, तो तुम्हारा सिक्स पोजीशन पे है, फिर कहाँ है, फोर पोजीशन पे है, और इथाइल तुम्हारा कहाँ है, नाइनटीन पोजीशन पे है। अरे इतना ही ना है, तो देखा जाए तो चार, चार और तुम्हारा छः पहले आ जा रहा है, और भले ही साथे साथे था तो इसको साथे कंबाइन कर देंगे, वहाँ पे कोई दिक्कत होगा क्या, नहीं ना, तो तीनों को साथ ही कर देंगे। तो यहाँ पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, फोर पे है और साथ ही साथ कहाँ पे है, सिक्स पे है, और किधर है यार, नाइनटीन पे है।
सिक्स पे।
कितना है, नाइनटीन पे। और इसके लिए क्या लिख देंगे, ट्राई लिख देंगे, और क्या हो जाएगा तुम्हारा, इथाइल हो जाएगा। अरे कोई दिक्कत नहीं ना, अरे कोई दिक्कत नहीं। अब साथ ही साथ आगे देखो तो आगे तुम्हारा क्या हो जाएगा, फिर इसका नामकरण लिखेगा, कितना नंबर पे है, ट्वेल्व नंबर पे। चाहोगे तो इसको पहले भी लिख सकते हो, जैसे रूल के अनुसार उसको पहले भी लिख सकते हो, लेकिन अगर उसको बाद में भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे कि इन लोग को ऐड करोगे तो ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन फिर भी देखो तो ये दो को हम लोग को पहले आ जा रहा था ना, इसी चलते साथ ही उसको भी इंक्लूड कर दिए थे। ऐसा भी लिखोगे कोई दिक्कत नहीं है और वैसा भी लिख दोगे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ ऐसा कंडीशन पे समझ में आया, जैसे कि इसमें देख रहा है कि ट्वेल्व है, बाकी इसमें देख रहे हैं नाइनटीन भी तो आ जा रहा है ना, इसी तरह से। लेकिन इसी तरह से लिखोगे कोई दिक्कत नहीं है, सही है रहेगा इसमें। अब इसका नामकरण लिखो, अरे इसका कहीं लिखेगा, हाँ लिखे तो है, तो इसका क्या हो जाएगा, ट्वेल्व, और ट्वेल्व पे तुम्हारा क्या हो जाएगा टू डैश, और यहाँ पे क्या हो जाएगा इथाइल हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा वन डैश, और यहाँ पे क्या हो जाएगा मिथाइल हो जाएगा, और साथ ही साथ यहाँ पे क्या है तुम्हारा पेंटाइल है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पेंटाइल। खत्म हो गया, ये हो गया मेन ब्रांच जितना भी खत्म था। अब तुम्हारे पास क्या है मिथाइल वाला बचा हुआ है। मिथाइल का देखो फाइव पोजीशन पे है, नाइन पोजीशन पे है, और कहीं है क्या नहीं, दो ही जगह है। तो इसमें क्या लिखेंगे हम लोग फाइव, और कहाँ है तुम्हारा नाइन, इसमें है और दो है तो इसीलिए डाई लिखेंगे, और मिथाइल है तो मिथाइल लिखेंगे। और लॉन्गेस्ट चेन अभी कितना है इक्कीस है।
इक्कीस
अब बताओ कि इक्कीस का नाम कैसे होता है, अरे तो क्या लिखेंगे हम लोग,
बीस है प्लस एक डी और
कितना, अरे इक्कीस के लिए हम लोग नाम क्या लिखेंगे, तो देखो तुम लोग को बीस कैसे था आगे बताए नहीं थे, तो देखो सीख लो नाम लिखना कि जो बीस था, बीस के लिए हम लोग ए कोस तो हम लोग लिखते ही थे।
बीस और।
अब देखो फिर ई वाला रिपीट होने लगेगा, जैसे दस से ऊपर जाते थे तो हम लोग को क्या होता था डेकेन डेकेन हम लोग को होने लगता था। उसी तरह से इसमें भी देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा तुम्हारा ए कोस है, तो यहाँ पर भी देखो ए कोस है, अरे रिपीट हुआ। उसी तरह से आगे चल के तुम्हारा क्या हो जाएगा कोस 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 तुम्हारा क्या होगा रिपीट होने लगेगा। जैसे यहाँ पे देखो इक्कीस के लिए क्या हो जाता है हेन होता है, क्या होता है हेन, और बाकी जो ए कोस होता है ए कोस को यहाँ पे चिपका देते हैं, ठीक है। बाकी देखो बाईस का, बाईस के लिए क्या होता है, दो के लिए तो तुम्हारा डू हो गया, और जितना भी बीस बीस होगा अब धीरे धीरे क्या यूज करने लगेंगे उसके लिए कोस कोस यूज करने लगेंगे। तो यहाँ पे देखो डू कोस हो जाएगा, फिर उसी तरह से अगर तेईस लिखोगे तो उसके लिए क्या हो जाएगा ट्राई कोस, अगर चौबीस लिखोगे तो टेट्रा कोस, पच्चीस लिखोगे तो पेंटा कोस, उसी तरह से बढ़ते जाना। फिर तीस का जो होता है उसके लिए क्या लिखते हैं ट्राई कोंट लिखते हैं, ठीक है। हालांकि इधर उतना लंबा लंबा चेन हम लोग को देखने को मिलेगा नहीं, बस जनरली एक एग्जाम्पल आ गया इसी चलते, और नहीं तो बीस तक में ही हम लोग को काफी रहता है, ठीक है। तो ये था। अब हम लोग देखो यहाँ पे इक्कीस था, तो इक्कीस नंबर के लिए क्या लिखेंगे हेनिकोस लिखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, देखो स्पेलिंग देखते जाओ, एच ई एन ई है, ठीक है। और यहाँ से जो था एईकोस, सबसे पहले देख रहा है हेन था, उसके बाद एईकोस जो था वही तो हम लोग को क्या था बीस वाला था, तो यहाँ पे डायरेक्टली क्या हो जाएगा एईकोस हो जाएगा। तो इतना हम लोग को क्या हो जाएगा, और ये तो हम लोग को क्या हो गया इक्कीस के लिए हो गया। अब तुम्हारे पास अल्केन है तो सिंगल बॉन्ड था, सिंगल बॉन्ड के लिए हम लोग क्या लिखेंगे ए एन ई लिखेंगे, इतना हम लोग को हो जाएगा, ठीक है। हालांकि इतना लंबा लंबा चेन तुम लोग को एग्जाम वगैरह में नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ एक तरीका था कि अगर मान के चलो इस तरह का एग्जाम्पल दे दिया जाए तो उसमें हम लोग कैसे नामकरण लिखेंगे, तो कुछ था थोड़ी, सिर्फ हम लोग को ब्रांच वगैरह का नाम लिखना है और फिर उसको क्या करना है सजा करके लिख देना है। तो यही था हम लोग को सिंपल सिंपल बस, भले देखने में टफ था और वाकई में थोड़ा सा लंबा लगा इसको बनाने में, लेकिन इस तरह का सवाल कभी एग्जाम में पूछेगा नहीं। सिर्फ हम लोग को सिर्फ यहाँ पे सीखना था कि कंपाउंड का नाम आखिर लिखते थे तो लिखते कैसे हैं। कंप्लीट हो गया। अब हम लोग देखेंगे जैसे अल्केन का हम लोग पूरा कवर कर लिए कि ब्रांच हो, ब्रांच के अंदर भी ब्रांच हो, वो सारा कुछ हम लोग कंप्लीट कर दिए। अब जो हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वो हम लोग शुरू करेंगे क्या चीज, अल्कीन के बारे में, जिसमें डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा। फिर पढ़ेंगे अल्काइन, जिसमें हम लोग ट्रिपल बॉन्ड पढ़ने को मिलेगा। जब उसका सारा कुछ पढ़ लेंगे उसके बाद चलेंगे हम लोग क्या चीज, फंक्शनल ग्रुप में, कि अगर फंक्शनल ग्रुप उसमें लग जाएगा तो उसका नोमेनक्लेचर कैसे लिखेंगे। फिर हम लोग चलेंगे साइक्लिक वाला में, कि साइक्लिक में जब रिंग वगैरह ये सब बनता है तो उसमें किस तरह का उसका नोमेनक्लेचर लिखा जाएगा। तो अभी बहुत कुछ सीखना बाकी ही है, चलो हम लोग धीरे धीरे अल्किन में जाते हैं। इतना लिख लो पहले। देखो हम लोग जो शुरू करने जा रहे हैं वो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का नाम यहाँ पे लिखेंगे, जो कि तुम्हारा अल्किन होता है, अल्काइन होता है, ये तो जान गया, जिस पे डबल बॉन्ड रहेगा, ट्रिपल बॉन्ड रहेगा। अब यहाँ पे देखो बहुत कुछ हम लोग को सीखना जरूरी है। नंबरिंग कैसे देंगे, किधर हम लोग उसको प्रायोरिटी सब देंगे, वो सारा कुछ हम लोग धीरे धीरे एग्जाम्पल की मदद से ही हम लोग सीखेंगे, ठीक है। ज्यादा लैंग्वेज यहाँ पे लिखने की प्रयास नहीं करेंगे, सिर्फ यहाँ पे थोड़ा सा क्या लिखा गया है सो देखो कि if two or more double bond और triple bonds are present then we have to add a. क्या ये ऐड करते हैं हम लोग, ए करते हैं इन द वर्ड रूट। किसमें, वर्ड रूट में। कहने का मतलब है अगर दो को रहा तुम्हारा डबल बॉन्ड, ठीक है, तो वहां पे क्या लिखते हैं, पेंट लिखते हैं, पेंट की जगह हम क्या लिख देंगे, पेंटा लिखेंगे, मतलब ए क्या होगा उसमें ऐड होना स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले इसको भी तुम इग्नोर करो, ठीक है, हम लोग बेसिक से पहले स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसे मान कर चलो इस तरह से तुम्हें हाइड्रोकार्बन दिखा, अब हाइड्रोकार्बन दिखा है, अब इसका क्या करना है हम लोग को, नोमेनक्लेचर लिखना है। सबसे पहले यहाँ देखो डबल बॉन्ड जो यहाँ पे लगेगा, चाहे ट्रिपल बॉन्ड लगेगा, सबसे पहले इसको प्रायोरिटी देंगे। किसमें तो देंगे, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड। एक तरह से बोलो तो ये भी तो हम लोग का फंक्शनल ग्रुप ही था ना, तो इसमें हम लोग प्रायोरिटी देंगे और इसको उधर से हम लोग काउंटिंग करेंगे जिधर से नंबरिंग हम लोग क्या मिले, कम मिले। जैसे अभी देखो इस कार्बन में और इस कार्बन के बीच में तुम्हारा डबल बॉन्ड है, अगर तुम अभी नंबरिंग देने जाएगा, मान के चलो यहाँ से वन टू थ्री और फोर, तो कौन कौन कार्बन के बीच में तुम डबल बॉन्ड बना दिया अभी, थ्री और फोर के बीच में। अगर नंबरिंग इधर से करोगे वन टू थ्री फोर, तो अभी कौन कौन कार्बन के बीच में, वन और टू में। तो हमेशा ख्याल ये रखना कि डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड को उधर से काउंट करना है जिधर से तुम्हारा संख्या क्या हो, कम हो। तो इधर देख रहा है ये डबल बॉन्ड भले है, अभी बोलेगा किस पोजीशन पे तुम्हारा डबल बॉन्ड है, तो टू नहीं, क्या बोलना, वन बोलना, क्या बोलना है, वन बोलना है। अगर इस तरह से इधर से काउंट करता तो अभी फोर पोजीशन पे मत बोलना, अभी क्या बोलता है, थ्री पोजीशन, मतलब जो पहले स्टार्ट होता है उसको काउंट करते कि वहां पे तुम्हारा क्या है, डबल बॉन्ड का शुरुआत हुआ है। समझ में आया कि जैसे इधर से काउंट करता है तभी कहाँ पे बोलता डबल बॉन्ड, थ्री पोजीशन में। अगर इधर से कर रहा है टू नहीं बोलेगा, क्या बोलेगा, वन बोलेगा। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो यहाँ पे लिखते क्या है, सो जैसे अल्केन से हट करके हम लोग को अल्केन का यहाँ पे नोमेनक्लेचर रहेगा, ठीक है ना। अब इसमें बहुत कुछ हम लोग को सीखना है और इसको पेशेंस के साथ सारा कुछ देखते जाना। इसको मिटा ही देते हैं थोड़ा।
यही चीज था। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले नंबरिंग देख लिया कि इधर से करेगा तो one two three four, three four पे जा रहा था, इधर से करेगा तो वन टू पे आ रहा है, तो नंबरिंग किधर से करेंगे, इधर से, इधर से क्या हो जाएगा वन टू थ्री और इधर क्या हो जाएगा फोर। समझ में आ गया। अभी सबसे पहले हम लोग नाम जो लिखते हैं उसमें समझ गया था कि प्रीफिक्स लिखते हैं, उसके बाद वर्ड रूट लिखते हैं, उसके बाद क्या लिखते हैं, सफिक्स लिखते हैं। अरे यही तीन गुण लिखते हैं। अभी प्रीफिक्स क्या बताता था, कोई ब्रांच वगैरह, क्या अभी कोई ब्रांच दिख रहा है क्या, नहीं, मतलब ये तो होगा नहीं। सीधा कहाँ से स्टार्ट करेगा, वर्ड रूट से। अब वर्ड रूट बता कितना कार्बन का है, चार कार्बन का। अब चार कार्बन के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, ब्यूट लिखते हैं, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, ब्यूट लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कितना डबल बॉन्ड है, एक हो, अरे ए, दो है कि एक है, एक ही नहीं डबल बॉन्ड है। अब एक है, और हम लोग जानते हैं जो सफिक्स होता है सिंगल बॉन्ड के लिए ए एन ई यूज करते थे, और अगर वही सफिक्स हम लोग को डबल बॉन्ड के लिए है तो डबल बॉन्ड के लिए क्या लिखते हैं, ई एन ई लिखते हैं। अगर ट्रिपल रहता तो वाई एन ई लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ई एन ई लिखेंगे। लेकिन यहाँ पे देखो अल्केन वाला में कोई मतलब नहीं रहता था कि कितना पोजीशन पे है, लेकिन यहाँ पे फर्क पड़ता है कि वो कितना पोजीशन पे डबल बॉन्ड बन रहा है। तो यहाँ पे कितना पोजीशन पे है, वन पोजीशन पे है। कोशिश करना, देखो यहाँ पे बोलेगा बहुत कोई दो पोजीशन में, दूसरा नहीं बोलना, कौन वाला करना है, फर्स्ट वाला, जिधर तुम्हारा शुरुआत होता है उसका पोजीशन होता है, ठीक है। तो इधर फर्स्ट पोजीशन है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन लिख करके फिर डैश देना पड़ेगा। यहाँ तक क्लियर है, मतलब समझ गया कि जितना तुम्हारा वर्ड रूट है सो लिखेंगे, और जान रहे डबल बॉन्ड तो उसके लिए ई एन ई लिखेंगे। अब साथ ही साथ कितना पोजीशन पे तुम्हारा डबल बॉन्ड बन रहा है उसका पोजीशन भी तुमको दिखाना है। यहाँ तक क्लियर है। जैसे कि देख लो इसका पोजीशन, मतलब इसका नोमेनक्लेचर कैसे लिखा गया, सो इधर से काउंट करेगा तो वन टू थ्री पे, देख रहा है सेकंड पोजीशन में ट्रिपल बॉन्ड आएगा, इधर से काउंट करो वन टू, अभी भी टू डबल बॉन्ड मतलब कि ट्रिपल बॉन्ड सेकंड पोजीशन में, कहीं भी काउंट कर लो, तो इधर से करो वन टू थ्री फोर। अभी देखो इसका नोमेनक्लेचर कैसे लिखेगा, फिर उसी तरह से वर्ड रूट लिखेगा, क्योंकि यहाँ पे किसी तरह का प्रीफिक्स दिख नहीं रहा है, अरे नहीं दिख रहा है यहाँ पे ब्रांच वगैरह। तो अभी सबसे पहले चार कार्बन है, चार कार्बन के लिए क्या लिखेगा, फिर उसी तरह से ब्यूट लिखेगा। अब देखो ट्रिपल बॉन्ड आ गया, ट्रिपल बॉन्ड के लिए क्या लिखेगा, वाई एन ई लिखेगा, तो यहाँ पे क्या लिख देगा, वाई एन ई लिखेगा। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो ट्रिपल मतलब ट्रिपल बॉन्ड कितना पोजीशन पे है, सेकेंड पोजीशन में, तो ई वाला जो लिखता है ना प्रीफिक्स मतलब सफिक्स, सफिक्स के पहले उसका क्या बताना है, पोजीशन भी बताना है कि वो कौन सा पोजीशन में, जैसे पहले बताता था ना ब्रांच वगैरह का कि कौन सा पोजीशन पे ब्रांच है, उसी तरह से कौन सा पोजीशन पे तुम्हारा डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड है। तो यहाँ पे कितना पोजीशन पे है, दो, तीन मत लिखना, क्या लिखना है यहाँ पे, टू लिखना। तो यहाँ पे क्या लिखेगा, डैश दे करके टू, और इस तरह से इसका नाम हो जाएगा। तो इसका क्या बोलते हैं, ब्यूटाइन नहीं बोलता, इसको क्या बोलेंगे, ब्यूट टू एन लिखेंगे, ठीक है, कंप्लीट हो गया यहाँ तक। उसी तरह से इसका देखो, इसमें देखो वन टू थ्री पोजीशन पे आएगा, इधर से देखो वन टू पोजीशन पे आएगा, तो नजदीक किधर पड़ा, इधर से, तो इधर से नंबर देंगे वन टू थ्री फोर और फाइव। इसका नाम कैसे हो जाएगा, पांच गो कार्बन है, पांच कार्बन के लिए क्या हो जाएगा, पेंट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो कितना पोजीशन पे तुम्हारा डबल बॉन्ड है, सेकेंड पोजीशन पे, अरे सेकेंड पोजीशन में है, तो उसके लिए डबल बॉन्ड के लिए क्या लिखते हैं, ई एन ई। अगर मान के चलो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड रहता था वाई एन ई हो जाता, कंप्लीट है। अब आगे देखो इसका, अब यहाँ से रूल फॉलो होता है जो यहाँ पे रूल लिखे हैं कि अगर मान के चलो अभी एक का गो काम था, मतलब कि था तो हम लोग तो काम बना लिए थे, अरे एक का गो था तो बात बन जा रहा था, कोई दिक्कत तो था नहीं, नंबरिंग दो, कितना पोजीशन पे हो गया खत्म। यहाँ से एक दिक्कत क्या है कि दो दो को अब तुम्हें क्या दिखने लगा, अल, मतलब अल्किन देखने को मिला डबल बॉन्ड, या तो फिर ट्रिपल बॉन्ड भी दो से अधिक मिल, मिल जाएगा, तो उस कंडीशन में उसका नाम कैसे लिखेंगे, अभी भी वही है, किधर से तुम्हारा सामने पड़ेगा, इधर से करेगा तो वन टू थ्री, एक तो थ्री पोजीशन पे मिलेगा, फोर फाइव, अरे को फाइव पोजीशन पे मिलेगा, इधर से करेगा वन पोजीशन पे मिलेगा, टू थ्री पोजीशन पे मिलेगा। बताओ जोड़ने पर ये तो छोटा मिलेगा, मतलब इधर से काउंट करेंगे तो उसी तरह से जैसे पहले काउंट करता तो उसी तरह, उसी तरह से करना है। टू हो गया यहाँ पे, थ्री हो गया, यहाँ पे फोर हो जाएगा, यहाँ पे फाइव हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। अब देखो इसका नामकरण, अभी भी देखो इसके पास कोई प्रीफिक्स दिख रहा है क्या, नहीं, मतलब ब्रांच तो दिख नहीं रहा। वर्ड रूट से स्टार्ट करेंगे, वर्ड रूट देख रहा है कितना कार्बन का है, छह कार्बन, छह कार्बन के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, हेक्स लिखेंगे, क्या लिखेंगे, हेक्स, इतना ही जानता है। उसके बाद देखो अभी डबल बॉन्ड है, अब डबल बॉन्ड भी क्या हो गया, दो हो गया। अगर दो रहता, जैसे पहले ब्रांच दो अगर सेम मिल जाता था तो उसको क्या लिखते थे, डाई लिखते थे। उसी तरह से अभी भी अगर दो जगह रहेगा तो उसके लिए क्या लिखेंगे, डाई, तीन रहेगा तो कितना लिखेंगे, ट्राई, चार रहेगा तो टेट्रा, मतलब जैसे पहले लिखता था उसी तरह से। तो अभी कितना दिख रहा है तुम्हारे पास, दो दो डबल बॉन्ड। अब दो डबल बॉन्ड लिख रहा है तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, डाई लिखेंगे। और अल्किन के लिए क्या लिखता था, ई एन ई लिखता था, तो यहाँ पे क्या लिखेगा, ई एन ई। समझ में आ गया, डाई इन हो गया। अब देखो यहाँ पे बोलो कि ये जो इन है मतलब डबल बॉन्ड, वो कितना कितना पोजीशन पे है, वन और थ्री पोजीशन पे, अरे समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन और क्या लिखेंगे हम लोग, थ्री लिखेंगे, वन कॉमा थ्री इतना। लेकिन अब शर्त क्या है कि जैसे सिंगल रहता था ना तो उस समय सिर्फ यहाँ पे हेक्स लिखते थे, एंड अभी कितना कितना आ गया, दो आ गया या दो आया फिर तीन आ जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पे जो हेक्स रहता है, अब यहाँ पे मतलब क्या होता है, एगो ऐड हो जाता है क्या चीज, ए, क्या यूज हो जाता है, ए। मतलब यहाँ जो हेक्स था, अब हेक्स के जगह में क्या हो जाएगा तुम्हारा, हेक्सा हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, हेक्सा। समझ में आया? ये ए कब यूज होगा, जब इधर हम लोग को डाई ट्राई टेट्रा ये सब यूज हो तब यूज करेंगे क्या चाहिए यहाँ पे, ए यूज करेंगे, अदरवाइज यहाँ पे ए यूज नहीं करेंगे। जैसे जानते थे पेंट होता था पेंट लिखेंगे, लेकिन वही जैसे यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया दो गो, उसके यूज क्या करेंगे, पेंटा लिखेंगे। यहाँ तक क्लियर है। अब धीरे धीरे आगे यूज करके देखते हैं।
अंडा भी
जैसे, जैसे यहाँ पे देखो, इसमें देखो कितना डबल बॉन्ड है, तीन यहाँ पे डबल बॉन्ड है, काउंट करो, फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगा, यहाँ से देखेगा तो थ्री पोजीशन पे आएगा, फिर यहाँ पे देखो थ्री के बाद फोर फाइव, फाइव पोजीशन पे आ रहा है। अगर इधर से काउंट करें वन पे आ रहा है और थ्री पे आ रहा है और फाइव पे आ रहा है, फिर तो वही कहानी हो रहा है, मतलब कहीं से भी काउंट कर लो। चलो इधर से काउंट करते हैं, one two three four five और सिक्स। इसका नाम कैसे हो जाएगा, फिर उसी तरह से कोई ब्रांच तो दिखा नहीं, फिर वर्ड रूट से स्टार्ट करेंगे, छह गो कार्बन, छह कार्बन के लिए क्या लिखेंगे, हेक्स लिखेंगे। यहाँ तो कोई दिक्कत हेक्सा डायरेक्टली नहीं, वो बाद में डिसाइड होता है। तो वैसे भी अभी देख रहा है कि तीन को तो लगा सकता है हेक्सा, लेकिन समझ में आ रहा है कि क्यों यूज होता है एसो। तो अभी देखो कितना कितना पोजीशन पे तुम्हारा ट्रिपल बॉन्ड है, वन थ्री और फाइव पे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन थ्री और फाइव पे, ठीक है। अब जान गया कि यहाँ पे ए लगेगा तो लगा ही दो अब, अरे समझ में आ गया ना। अब यहाँ पे देखो कितना है तुम्हारे पास, तीन गो है, तीन के लिए क्या लिखेंगे यहाँ पे, ट्राई लिखेंगे, ठीक है। और डबल बॉन्ड के लिए क्या लिखते हैं, ई एन ई लिखते हैं। समझ में आ गया। तो इस तरह से इसका नाम लिखना है। मान के चलो अभी इसी को जस्ट एडिट कर देंगे, इसमें triple bond triple bond triple bond, कहानी सब सेम रहेगा, बस खाली ई एन ई की जगह में क्या हो जाएगा, वाई एन ई हो जाएगा। समझ में आया है क्यों होगा सो? तो ऐसा करके चलो पहले इसका नाम लिख लो, उसके बाद और हम लोग प्रैक्टिस करेंगे तब पूरा क्लियर होगा। देखो अब इसमें थोड़ा थोड़ा क्या है ना, कुछ और जानना बहुत जरूरी है। अब जानना ये जरूरी है कि जैसे सबसे पहले हम लोग को प्रायोरिटी लेते थे, वो क्या लेते थे, हम लोग को लॉन्गेस्ट चेन लेते थे। अरे यही चीज ना लेते थे, लॉन्गेस्ट चेन को हम लोग क्या करते थे, चूज करते थे सबसे पहले। लेकिन जब अल्कीन आ जाता है या फिर अल्कैन आ जाता है, यहाँ पे कहानी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। यहाँ पे देखते हैं कि किधर हमारा डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है, हम लोग उधर ही काउंट करेंगे, मतलब डबल और ट्रिपल को हम लोग छोड़ नहीं सकते हैं। अगर वहां पे छोटा चेन भी बन रहा है तो फिर भी लेना पड़ेगा किसको, छोटा ही लेना पड़ेगा। जैसे कभी एग्जाम्पल देखेगा तो यहाँ पे समझ में आ जाएगा, जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे दो दो का आएगा, ठीक है। सबसे पहले तो इसका नामकरण देखो, ब्रांच आ गया, तो ब्रांच जैसे पहले लिखता था उसी तरह से लिखेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे देखो इधर से स्टार्ट करेंगे क्योंकि डबल बॉन्ड इधर सामने पड़ रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन टू और थ्री। तो इसका नामकरण क्या लिखेगा, पहले ब्रांच लिखेगा, तो ब्रांच कितना नंबर पे है, टू नंबर पे, टू पे तुम क्या लिखेगा, मिथाइल लिखेगा, तो मिथाइल तो हो ही जाएगा। अब देखो पूरा तुम्हारा वर्ड रूट कितना है, तीन कार्बन का, और तीन कार्बन के लिए क्या लिखेंगे, प्रोप लिखेंगे, अरे यही लिखेगा। अब यहाँ पे तुम्हारा देखो नंबरिंग, क्योंकि डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड कितना नंबर पे है, वन नंबर पे, और इसके लिए क्या लिखेगा, ई एन ई। अब देखो एक नंबर पे जब भी तुम्हारा रहता है ना इस तरह से, तो वन नंबर तुम इसको दिखा भी सकता है और नहीं तो इस तरह से डायरेक्टली लिख सकता है। यहाँ पे मिथाइल हो जाता है और इसको क्या लिख देता, प्रोप, और वन नहीं दिखा करके डायरेक्टली क्या लिख देता, ई एन ई। तो ये सिर्फ किसके लिए, वन रहेगा तब। उसके अलावा अगर कोई नंबरिंग रह गया तो वहां पे क्या करना पड़ेगा, तुमको शो करना पड़ेगा। जैसे कभी तुमको खाली बोल दिया प्रोपीन, कहने का मतलब तुम समझ जाना कि इस तरह से तीन को कार्बन का बना होगा और फर्स्ट में क्या होगा, डबल बॉन्ड लगा होगा। तो इसके लिए हम लोग को जब वन पोजीशन पे रहता है तो उसको हम लोग डिफाइन नहीं करते, इस तरह से एक्सपेंड करके नहीं भी लिखोगे और ऐसे लिखोगे तो चलेगा, लेकिन हम लोग को आदत बना रहे सभी में सही लिखे, इसी चलते इस तरह से लिखते जाएंगे, समझ में आ रहा है। लेकिन ऐसा जगह में ऐसा भी लिख सकता है, कब, जब वन पोजीशन पे रहेगा तब। अब इसमें देखो, इसमें थोड़ा सा कहानी चेंज हो जाएगा, जैसे अभी बताते थे रूल्स हो, अभी जाएगा सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन छाटता था, अभी देखो one two three four five, इसको लॉन्गेस्ट चेन मानता।
लेकिन इसको हम लोग इंक्लूड नहीं करेंगे, क्योंकि देख रहे हैं तुम्हारे पास क्या है, डबल बॉन्ड, और डबल बॉन्ड को हम लोग छोड़ नहीं सकते हैं। तो स्टार्ट हम लोग कहाँ से करेंगे, यहाँ से काउंट करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि फर्स्ट पोजीशन यहीं से काउंट करेंगे। तो यहाँ से काउंट करेगा तो अब तुम्हारा पॉसिबल है या फिर इधर आ जाओ चाहे उधर चल जाओ। अब समझ में आ रहा है, मतलब डबल बॉन्ड को छोड़ना नहीं है, जहां डबल बॉन्ड है उसी को हम लोग क्या करेंगे, लॉन्गेस्ट चेन को लेकर के चलेंगे। मतलब यहाँ पे देखो इधर जा रहे हैं दो कार्बन, इधर भी जा रहे हैं तो दो कार्बन, कहीं भी जाएगा तो मतलब इस तरह से घेराव करेगा। अरे समझ में आ रहा है, अभी तुम क्या करने जा रहा था, पूरा चेन को करने जा रहा था, लेकिन जब डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड आ जाता है तो उसमें क्या होता है, डबल बॉन्ड को या ट्रिपल बॉन्ड को साथ में ले करके ही चलना पड़ता है। समझ में आ गया ना। तो यहाँ पे देखो काउंटिंग करेगा तो यहीं से करेगा वन से, तो यहाँ पे हो जाएगा वन टू थ्री और यहाँ से फोर, और ये वाला क्या हो जाएगा तुम्हारा, ब्रांच हो जाएगा। अब ब्रांच हो गया तो इसका नामकरण लिखेगा, कैसे हो जाएगा, सबसे पहले टू पोजीशन पे है तो टू पोजीशन पे लिखेंगे, क्या है ये, इथाइल है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, इथाइल लिखेंगे। अब देखो लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, चार कार्बन का, चार कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, ब्यूट लिखते हैं। अब एक ही को सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, तो यहाँ पे क्या लिखेगा, या तो फिर यहाँ पे ई एन ई डायरेक्टली लिख दो क्योंकि वन पोजीशन पे, या तो फिर तुम इसको एक्सपेंड करके लिखना चाहेगा तो लिख दो कि वन इथाइल और यहाँ पे क्या लिख देता ब्यूट, और यहाँ पे वन और क्या लिखता ई एन ई, लेकिन वन पोजीशन पर रहता है डायरेक्टली सटा करके लिख सकता है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं ना। तो यहाँ पे सिर्फ सीखना ये था कि लॉन्गेस्ट चेन कितनों हम लोग को कार्बन का चेन हम लोग को मतलब नहीं है, हम लोग को इंक्लूड किसको करना है, डबल बॉन्ड को भी साथ में लेकर के चलना। जैसे भी और एग्जाम्पल यहाँ से और क्लियर होगा। इसमें देखो काउंट करेगा एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन अभी देखो इधर जाएगा तो छः एक साथ, लेकिन अभी जो तुम लॉन्गेस्ट चेन छांटोगे तो तुम्हारा तो यही बनेगा, अरे बनेगा यही ना। अब इसमें देखो डबल बॉन्ड बीच में आ गया तो कोई मतलब थोड़ी था, लंबा भी हो गया और साथ ही साथ क्या हो गया बीच में आ भी गया। तो इसको हम लोग इसी तरह से लेकर के चलेंगे। अभी देखो इसका काउंट करेगा, काउंट करेगा तो देखो कहाँ से चल जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा वन टू, क्योंकि सेकंड पोजीशन पे और यहाँ से चलेगा तो थर्ड पोजीशन पे तुम्हारा आ रहा है डबल बॉन्ड, तो किधर से तुम्हारा नजदीक आ रहा है, इधर से, तो उसको प्रायोरिटी देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा one two three four five six seven, मतलब कहने का मतलब समझ रहा है, पहले डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड को प्रायोरिटी देंगे कि किधर से हमारा नजदीक पड़ रहा है, ठीक है। चलो अगर दोनों तरफ सेम सेम हो जाता था फिर ब्रांच के अकॉर्डिंग चलते, समझ आ गया कि ब्रांच किधर से हम लोग को नजदीक पड़ रहा है या फिर किधर ब्रांच की संख्या ज्यादा है, उसके अनुसार से धीरे धीरे एग्जाम्पल आते जाएगा तो सीखते जाओगे। इसका नामकरण कैसे करोगे, ब्रांच का नाम लिखोगे, यहाँ है, यहाँ है और यहाँ है। तो सबसे पहले देख रहा है तीनों जगह तुम्हारा क्या है, मिथाइल मिथाइल लगा हुआ है, और कितना कितना पोजीशन पे है, टू पे, फोर पे और फाइव पे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू पे, फोर पे, फाइव पे, और तीन गो है तो इसके लिए क्या लिखेंगे, ट्राई, और मिथाइल है तो क्या लिखेंगे, मिथाइल लिखेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या लिखना है, लॉन्गेस्ट चेन, लॉन्गेस्ट चेन कितने कार्बन का है, सात कार्बन। सात कार्बन के लिए क्या लिखेंगे, हेप्ट लिखेंगे, इतना लिखते हैं हम लोग। उसके बाद देखो डबल बॉन्ड है, अब डबल बॉन्ड कितने जगह है, दो जगह। अब दो जगह है तो जानता है दो रहता है तो उसके लिए ए लगा देते थे, ऐड करते थे। अब यहाँ पे देखो पोजीशन लिखो, दूसरा पोजीशन पर कहाँ है, चौथा पोजीशन पे, यहाँ लिखेंगे टू और फोर पे, तो दो गो है तो इसी चलते क्या लिखेंगे यहाँ पे, डाई, और डबल बॉन्ड के लिए क्या लिखते हैं, ई एन ई। तो ये हो जाएगा इसका नोमेनक्लेचर। क्लियर हो गया यहाँ तक। बाकी इसमें देखो, इसमें फिर एक चीज नया से सीखना है, क्या सीखना है सो देखो, डबल बॉन्ड आ गया, डबल बॉन्ड आया। अभी देखो लॉन्गेस्ट चेन एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, आठ गो, और डबल बॉन्ड भी तो आ रहा था साथ ही, तो अभी तुम घेरने जाएगा तो इसको लॉन्गेस्ट चेन मान लेता, लेकिन ऐसा गलती नहीं करना है। क्या करना है हम लोग को, देख रहे हैं यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया और डबल बॉन्ड यहाँ भी है, मतलब डबल बॉन्ड को हम लोग को छोड़ना नहीं है। हाँ एक पॉसिबल था कि इधर भी अगर डबल बॉन्ड आ जाता, क्या रहता है, इधर भी अगर डबल बॉन्ड रह जाता, तब अभी देखो इसी को लॉन्गेस्ट चेन मानते हैं, इसको छोड़ देते, अरे हम लोग को ब्रांच बन जाता। लेकिन अभी देख रहा है कि क्या है, सिंगल है, तो सिंगल है भैया तो प्रायोरिटी किसको मिलेगा पहले, डबल बॉन्ड। फिर से समझो, एक ऐसा भी मिलेगा कि इस तरह से भी तुम्हारा डबल बॉन्ड बना हुआ है, तभी देख रहा है इधर से इधर, तो लॉन्गेस्ट चेन तो इसी को मानेंगे, तो अभी वाला छूट जाएगा और इसको ब्रांच के जैसा ट्रीट करेंगे। लेकिन अभी देखो ये वाला है क्या, नहीं है, तो कितनों ये वाला हम लोग को लॉन्गेस्ट चेन था, इसको लेके चलेंगे क्या, नहीं। ये जो जहां जहां डबल बॉन्ड है, भले तुम्हारा कार्बन की संख्या दुबे क्यों ना हो, तीन ही क्यों ना हो, लेकिन हम लोग लेंगे किधर, तुम्हारा डबल बॉन्ड जिधर है या फिर ट्रिपल बॉन्ड है उसको। तो अभी जो तुम्हारा लॉन्गेस्ट चेन होगा वो कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है ना क्या कह रहे हैं सो, इधर से अब तुम्हारा ब्रांच है तो ब्रांच को काउंट करो, एक यहाँ हो जाएगा, बाकी ये सब तुम्हारा क्या हो गया, ब्रांच हो गया। यहाँ पे कितने कार्बन का, एक दो तीन कार्बन का, मतलब प्रोपाइल हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे मिथाइल है। बताओ मिथाइल आता है प्रोपाइल, पहले मिथाइल आता है। अब नंबरिंग पहले दे लो ना, यहाँ से देख रहा है वन टू, दूसरा पोजीशन पे आएगा, यहाँ पे देखो वन टू, ये देखो अल्किन में देखो, देखो यहाँ पे सीखने का बहुत कुछ मिलेगा। यहाँ पे देख रहा है डबल बॉन्ड तो वन ही पोजीशन पे आएगा, इधर से भी काउंट करेगा तो वन ही पोजीशन पे, तो दोनों पे अब डिसाइड नहीं कर पाए कि इधर से देखिए उधर से नंबरिंग दे। अब यहाँ पे देखो सेकेंड पोजीशन पे ब्रांच आ गया, लेकिन इधर सेकंड सेकंड पॉइंट में आया क्या, नहीं थर्ड में आया, मतलब सेकंड में आ गया तो ब्रांच पहले ना आ गया, तो उधर से हम लोग क्या करेंगे, नामकरण देंगे। मतलब इधर से हम लोग को क्या हो जाएगा numbering one two three four five six, मतलब समझ में आ रहा है ना क्या करना है इसको। अब इसका नाम लिखना है, कैसे लिखेंगे, यहाँ पे कितना पोजीशन में आ रहा है, फोर पोजीशन पे, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, फोर पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, मिथाइल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, मिथाइल। फिर अरे फोर एम ना है मिथाइल, ठीक है। अब थर्ड मतलब सेकंड पोजीशन में तुम्हारा क्या है, प्रोपाइल है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्रोपाइल लिखेंगे। अब तुम्हारा लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, छह कार्बन, अरे वही चीज ना छाटे हैं, छह कार्बन, तो छह कार्बन के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, हेक्स लिखते हैं। अब देखो दो दो डबल बॉन्ड इसी चलते जान रहा है कि ए तो जुड़िए जाएगा, है कि नहीं। अब कितने कितने पोजीशन पे, वन और फाइव पोजीशन पे, तो वन और फाइव पे, और दो है इसी चलते क्या लिखेगा, डाई, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई एन ई।
मतलब यहाँ पे रीजन समझ में आ रहा है कैसे कैसे देख रहा है, हर एक एग्जाम्पल हर एक तरीके से बन रहा है, मतलब अलग अलग तरीका से। यहाँ से उम्मीद है कि इस टाइप का कैसे हम लोग लिखेंगे, इसको कैसे लिखेंगे, इसका कैसे लिखेंगे, जैसे किधर से हम लोग को लॉन्ग चेन लेना है कि नहीं लेना, ये डिसाइड कैसे करेंगे, ये सब समझ में आ गया धीरे धीरे। तो ये था तुम्हारा क्या चीज नोमेनक्लेचर। और भी बहुत कुछ जानना है तो आज का वीडियो यहीं पे रहने दो, बाकी हम लोग कल में क्या करेंगे और भी इसका नया नया तरीका देखेंगे, उसमें ब्रांच वगैरह आ जाएगा और भी थोड़ा कॉम्प्लेक्स, उसमें अल्केन भी आएगा और अल्काइन भी आएगा, तो उस कंडीशन में उसको कैसे नोमेनक्लेचर लिखेंगे, तो बहुत कुछ अगला लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलो इसमें इतना कर लो, बाकी क्या करना, पीछे जितना अभी तक पढ़ा है सभी को रिवीजन जरूर करना, क्योंकि रिवीजन नहीं करोगे सारा का सारा यहाँ पे गायब हो जाएगा, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।